Good morning students, welcome in our online classes. It's your math class. Students, आज का हमारा टॉपिक है नियरेस्ट टेंस। क्या है? नियरेस्ट टेंस। जो हमारी टेंस की प्लेस होती है हमें उसका क्या बताना है? नियरेस्ट बताना है। टेंस की प्लेस का नियरेस्ट राइट करना है। जैसे हमारे पास फर्स्ट सम है, क्या है? फोर्टीन। फर्स्ट सम हमारे पास क्या है? फोर्टीन। हमें फोर्टीन का नियरेस्ट टेंस राइट करना है। हमें मालूम है कि फोर्टीन है जो हमारा, वो हमारी कौन सी लाइन में आता है? टेन से लेकर ट्वेंटी तक। जो हमारी टेन से ट्वेंटी तक लाइन होती है फोर्टीन उसमें आता है। अब हमें बताना है नियरेस्ट टेंस। फोर्टीन हमारे पास किसके ज़्यादा नियरेस्ट है, किसके ज़्यादा नज़दीक है। जैसे हमारे पास फोर्टीन है, फोर्टीन अगर हम टेन के पास जाएंगे फोर्टीन से तो हमारे पास हम कितने स्टेप्स लेंगे? थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन, टेन। अगर हम फोर्टीन से ट्वेंटी तक जाएंगे तो हमारे पास कितने स्टेप्स होंगे? Fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. तो इससे हमें पता चलता है कि हमारे, हम जब टेन के पास जाते हैं तो हम कम स्टेप में टेन के पास पहुंच जाते हैं। इसलिए फोर्टीन किसके नियरेस्ट होगा? टेन के। किसके नियरेस्ट होगा? टेन के। रिपीट अगेन, हमें फोर्टीन का नियरेस्ट टेंस राइट करना है। हमें मालूम है कि फोर्टीन टेन से लेकर ट्वेंटी वाली लाइन में आता है। हमें ये पता करना है कि फोर्टीन इन दोनों में से सबसे नज़दीक किसके है। तो फोर्टीन इन दोनों में से सबसे, सबसे नज़दीक किसके है? टेन के। तो ten nearest tens of fourteen क्या आएगा हमारे पास? टेन। नेक्स्ट हमारे पास है फोर्टी सिक्स। हमें मालूम है कि forty six forty to fifty वाली लाइन में आता है। कौन सी लाइन में आता है? फोर्टी टू फिफ्टी वाली लाइन में। और फोर्टी सिक्स किसके ज़्यादा नज़दीक है? फिफ्टी के। किसके ज़्यादा नज़दीक है? फिफ्टी के। तो nearest tens of forty six is equals to क्या आ जाएगा? फिफ्टी। क्या आ जाएगा? फिफ्टी। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम अपनी वर्कबुक पर एक्सरसाइज वन पॉइंट फाइव करते हैं। हमारा फर्स्ट पार्ट है fill in the blanks with the help of number line. हमें ब्लैंक्स फिल करनी है with the help of number line. Number line की हेल्प से हमें ब्लैंक्स फिल करनी है। हमारे पास हमारा फर्स्ट है thirteen is between ten and twenty. जो थर्टीन है वो कौन सी लाइन में आता है? Ten and twenty. Ten to twenty की लाइन में थर्टीन आता है, but closer to ten, but closer to ten. बस बट किसके ज़्यादा क्लोज है वो, किसके ज़्यादा नज़दीक है वो? टेन के। So thirteen is rounded off to टेन। तो थर्टीन का नियरेस्ट क्या आ जाएगा? Ten. Repeat again, thirteen is between ten and twenty. Thirteen हमारे पास टेन टू ट्वेंटी वाली लाइन में आता है, but closer to ten, but किसके ज़्यादा क्लोज है वो? टेन के। So thirteen is rounded off to ten. Next हमारे पास जैसे थर्ड सम है, thirty five is exactly in the middle of thirty and forty. हमारे पास जो थर्टी फाइव है वो थर्टी और फोर्टी के बिल्कुल मिडल में आता है, बिल्कुल विस्तार में आता है। मतलब कि थर्टी से थर्टी फाइव तक भी उतने स्टेप लगेंगे और थर्टी फाइव से फोर्टी तक भी उतने स्टेप लगेंगे, वो बिल्कुल एग्जैक्टली उसके मिडल में आता है। So thirty five is rounded off to forty. तो हम इन दोनों में से जो हमारी थर्टी टू फोर्टी वाली लाइन है, अगर उसके मिडल में कोई भी नंबर आता है तो हम उसका राउंडेड ऑफ उसका नियरेस्ट टेंस क्या, क्या लेते हैं? फोर्टी, जो उन दोनों में से बड़ा होता है। जैसे थर्टी और फोर्टी, फोर्टी में, थर्टी और फोर्टी में से कौन बड़ा है? फोर्टी। तो हम थर्टी फाइव का नियरेस्ट टेंस क्या लेंगे? Forty. Repeat again, thirty five is exactly in the middle of thirty and forty. Thirty five thirty और फोर्टी की लाइन के बिल्कुल बीच में आता है, मिडल में आता है। So thirty five is rounded off to forty. तो थर्टी फाइव का राउंडेड क्या आएगा? थर्टी फाइव का नियरेस्ट टेंस क्या आएगा? फोर्टी। अगर कोई भी नंबर थर्टी और फोर्टी, जैसे हमारे पास ये थर्टी फाइव है, ये इनके बिल्कुल मिडल में आता है, उतने स्टेप ही हमें थर्टी तक लगेंगे, उतने स्टेप ही हमें फोर्टी तक लगेंगे, तो हम इसका नियरेस्ट टेंस कौन सा लेंगे? फोर्टी। नेक्स्ट वाला सम आपने खुद करना है। हमारा B part, round off each number to the nearest ten. Round off each number, हमें ईच नंबर को राउंड ऑफ करना है टू दी नियरेस्ट टेंस। हमें जो नंबर्स दिए गए हैं उनका हमें नियरेस्ट टेन फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? नियरेस्ट टेंस। हमारा फर्स्ट सम है फोर्टी एट। क्या है? फोर्टी एट। फोर्टी एट कौन सी लाइन में आता है? किसके बिटवीन आता है? फोर्टी टू फिफ्टी। किसके नज़दीक आता है? Forty to fifty. But forty eight ज़्यादा क्लोज किसके है? फिफ्टी के। तो नियरेस्ट टेंस फोर्टी का क्या आ जाएगा? फिफ्टी।
रिपीट अगेन, 48, 40 और 50 के बिटवीन आता है, 40 और 50 के बिटवीन आता है, बट ज़्यादा क्लोज वो किसके है? 50 के है। तो नियरेस्ट टेंस 48 का क्या आ जाएगा? 50। नेक्स्ट सेकेंड 32, 32 हमारे पास किसके बिटवीन आता है? 30 टू 40। किस लाइन के? 30 टू 40। लेकिन 32 क्लोज किसके है? 30 के। किसके क्लोज है? 30 के, क्योंकि 30 तक हमें टू से, टू स्टेप्स लगेंगे। 32 से 30 तक हमें टू स्टेप्स लगेंगे, इसीलिए 32 का नियरेस्ट टेंस क्या आएगा? 30। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेफ्ट सम्स आपने खुद करने हैं। तो स्टूडेंट्स ऐसे ही आपने नियरेस्ट टेंस, किसी भी नंबर का नियरेस्ट टेंस राइट करना है। Thank you students, stay home, stay safe.